Namskar Dosto, जय श्री राम। कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel The Nationalist Media में आप सभी का स्वागत है। हम माने या ना माने, या फिर ये कहें कि हमारे पेरेंट्स माने या ना माने, परंतु आज की जनरेशन में प्रेम विवाह को लेकर बहुत ज्यादा उत्सुकता बढ़ चुकी है। हर कोई अपना जो वैवाहिक जीवन है वो अपना अपने हिसाब से अपना जो साथी है वो चूज करता है। उन्हें नहीं चाहिए कि उनके पेरेंट्स उनके लिए चूज करें, उन्हें नहीं चाहिए कि वो पेरेंट्स आकर ये कहें कि बेटा हमने आपको इस आप के लिए ये लड़का या ये लड़की इस तरह के बच्चे को चूज किया है और आपको इससे शादी करनी होगी। हर कोई स्वतंत्र है और हर कोई चाहता है कि मेरा कम से कम जीवन जीने का जो अधिकार है या मेरा जीवन साथी चुनने का जो अधिकार है उसके लिए कोई मुझे बाध्य ना करे, क्योंकि कानून ने भी ऐसा अधिकार दे रखा है। और शायद इसी चीज का असर है कि कुछ लोग इस चीज का मिसयूज भी करते हैं और कुछ लोगों के साथ मिसयूज करवा दिया जाता है, या ये कहें कुछ लोग इस चीज का मिसयूज जानबूझकर उनको मिसयूज करवाया जाता है, जिसमें हम लव जिहाद के केसेस ज्यादातर सुनते हैं कि लड़के अपना रूप रंग बदल कर, यानी कि अपनी पूरी पहचान छुपा कर लड़कियों के साथ इस तरह का काम करते हैं, उन्हें जानबूझकर फंसाते हैं। इस तरह के केसेस हमने बहुत सुने हैं, बहुत देखे हैं। परंतु कुछ ऐसे केसेस भी होते हैं जिसमें लड़कियां अपने विचार से, यानी कि अपनी एक सही लाइफ जीने के, के लिए वो अपने विचार को चेंज करती हैं और अपने हिसाब से लड़का चूज करती हैं। उन्हें लगता है कि उनकी जो लाइफ है उस लड़के के साथ सही रहेगी तो वो चूज भी करती हैं। भले वो लड़की हो या लड़का, कोई फर्क नहीं पड़ता। हो सकता है कोई ऐसी लड़की भी हो जो हिंदू होकर मुसलमान लड़के को चूज करे, जैसे कि हमने फिल्म एक्टर्स वगैरह को देखा ही होगा, करीना कपूर खान है या कोई और है, वो सभी के सभी मोस्ट ऑफ मुस्लिम लड़कों को चूज किया है उन्होंने। हालांकि ये बात अलग है कि बहुत से ऐसे जैसे सानिया मिर्जा वगैरह है, वो सभी के सभी बाद में उनके डिवोर्स वगैरह के इस तरह के चीजें हमने बहुत ज्यादा देखी हैं। भी कई आमिर खान जैसे लगा लो, आमिर खान ने दो शादियां की और दोनों के दोनों हिंदू लड़कियों से की, लेकिन फिर भी उनको छोड़ दिया। तो ऐसे केसेस भी बहुत आए हैं। कहीं ना कहीं हिंदू लड़कियां टारगेट होती ही होती हैं कि वो उनके साथ डिवोर्स होगा ही होगा। और लेकिन अगर हम उसी लेवल को छोटे लेवल पर लेकर जाएं, अगर हम बिल्कुल बेसिक लेवल पर लेके जाएं, आम लोगों के लेवल पर लेके जाएं, तो हमने ये भी देखा है कि बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे लड़की लड़कियां हैं जो अपना आप अपना जीवन साथी चूज करते हैं और उनके हिसाब से जीते भी हैं और सही लाइफ जीते हैं। अब मैं जो आपको कहानी बताने जा रही हूँ ये घर वापसी की है। एक लड़की ने अपना जीवन साथी चुना है, वो उससे प्रेम करती थी और वो जो उसने जीवन साथी चुनने की जो उसके अंदर मन में आई वो सिर्फ इसलिए आई क्योंकि वो निकाह से डरती थी। उसका साफ कहना है कि मैं निकाह जैसे चीजों से बहुत डर लगता है क्योंकि उसमें कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होती है। मुझे नहीं पता कि मेरा शोहर कब मुझे छोड़ देगा, मुझे नहीं पता मेरा शोहर कब दूसरी शादी कर लेगा। इस समस्या को लेकर उसके मन में एक डर बैठा हुआ था, जिसकी वजह से उसने एक हिंदू लड़के से प्यार किया और उससे ही शादी की। ये जो लड़की है इसका नाम है Shifa. ये अमरोहा के रज्जाक नगर में रहने वाली थी।
लेकिन ये जॉब करने के लिए मुरादाबाद जाती है, इसकी नौकरी लगती है और ये मुरादाबाद जाके वहां पे जॉब करने लगती है। वहीं पर इसको एक लड़का मिलता है, यानी कि जिससे इसको प्रेम हो जाता है। वो जो लड़का है उसका नाम अनमोल होता है, मुरादाबाद का ही रहने वाला था। उससे उसको प्यार हो जाता है। अब प्यार तो हो जाता है, लेकिन क्योंकि बीच में मजहब की दीवार आ जाती है, दोनों अपने परिवार से बात करते हैं, अपने घर वालों से बात करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों के परिवार ही इस बात से डरते हैं। एक तो परिवार ये कहता है कि मजहब को छोड़कर मत जाओ, ये तुम एक तरह से कुफ्र वगैरह जो भी वर्ड वो बोलते हैं, वो बोलती है कि ये तुम ये गलत कर रही हो। उधर से हिंदू परिवार है, वो भी कहता है कि कैसे ले कर सकते हो, कैसी लड़की से शादी अगर तुम्हें कुछ हो गया है समथिंग जो भी है, उसका परिवार ने तुम्हारे साथ कुछ कर दिया या तुम्हें इस तरह की लाइफ ना मिली, तुम्हें वो लड़की अगर सही ना मिली वगैरह वगैरह, जो भी शक होते हैं परिवारों के, वो उस तरीके से दोनों परिवार बात करते हैं। लेकिन फिर भी इन दोनों का जो प्यार था वो इतना परवान चढ़ चुका था। दोनों चाहते थे कि हम दोनों अपनी लाइफ अपने हिसाब से जिएंगे, क्योंकि हम दोनों बालिग हैं और अपनी लाइफ पार्टनर चूज करने में स्वतंत्र हैं। Shifa उसे पसंद करती है, वो उसके साथ प्यार करती है, इसीलिए वो एक आश्रम में जाती है। आर्य समाज का ये आश्रम होता है, वहां जाते हैं, अपनी बात रखते हैं। लेकिन क्योंकि वहां के जो संत बैठे होते हैं वो कहते हैं बेटा ऐसे तो शादी नहीं हो सकती, लेकिन हाँ पहले तुम्हारा शुद्धिकरण करना होगा, यानी कि तुम्हें हिंदू धर्म को कहीं ना कहीं इस बात को एक्सेप्ट करना होगा, तुम्हें हिंदू धर्म में घर वापसी करनी होगी। Shifa कहती है कि मैं हिंदू धर्म अपनाने को तैयार हूं, मैं घर वापसी करने को तैयार हूं। Shifa को हर तरीके से जैसे शुद्धिकरण की जो भी प्रथा होती है, जो भी तरीका होता है वो अपनाया जाता है और Shifa संध्या बन जाती है, उसका नामकरण कर दिया जाता है। उसके बाद इन दोनों का विवाह करवाया जाता है। उचित जो भी तरीका होता है, जो भी विधि विधान होता है, उस सब के अनुसार इन दोनों का विवाह पूरे रीति रिवाज के साथ करवाया जाता है, संपन्न करवाया जाता है।
और मंगलसूत्र
वो बैठी।
ओम।
ऐसी शादियों में मुझे एक बात बड़ी ही खूबसूरत लगती है कि ऐसी जो शादियां होती हैं, भले वो किसी भी समाज से हो, मैं वैसे तो देखिए घर से भागकर इस तरह से शादी करने के लिए मैं एक्सेप्ट नहीं करती, मैं कहीं ना कहीं इस चीज के बारे में थोड़ा सोचती हूँ, क्योंकि पेरेंट्स को से अलग होकर तुम शादी कर रहे हो, तुम्हारी नहीं बनी तो उसके बाद तुम किसको दोष दोगे। लेकिन फिर भी ऐसी शादियों में एक अच्छी चीज तो ये होती है कि शादियां जो होती हैं वो मोस्ट ऑफ दिन में होती हैं और सबसे बड़ी बात हिंदू रीति रिवाज के अनुसार होती हैं। उससे भी बड़ी बात कि जितने भी ढोंग शोंग जो हमारे हिंदू धर्म के अंदर रात के समय शादियां के टाइम हमारे खुद के हिंदू लोग करते हैं, वो इन शादियों में ड्रामेबाजी नहीं होती है। हम सब जानते हैं कि हिंदू धर्म के अंदर आजकल जो शादियां होती हैं उसे किस तरीके का बना दिया गया है। रात को शादियां होती हैं, हालांकि रात को वेद मंत्र नहीं पढ़े जाते हैं, लेकिन फिर भी लोग रात को शादियां करते हैं।
बहुत से लोगों ने अपनी ये व्यथा बताई है, बहुत से संतों ने ये बात बताई भी है कि रात को शादियां तब होती थी जब मुगलों का काल था, क्योंकि तब अक्रांता आकर हमारी बे, बहू बेटियों के साथ बदतमीजी करते थे, उनको उठा के ले जाते थे। इसीलिए रात के समय में छुप कर शादियां की जाती थी, तब वेद मंत्रों का उच्चारण किया जाता था, क्योंकि वो मजबूरी थी और मजबूरी के समय कुछ ऐसे मंत्र बोले जाते थे जिसमें इस तरह का पालन होता था कि जिसमें किसी भी तरह का कुछ भी अनर्थ ना हो। लेकिन अब उस प्रथा को चलाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब अक्रांताओं का समय नहीं है। लेकिन फिर भी लोग रात को शादियां करते हैं, फिर भी लोग पूरी तरीके से रिसेप्शन करते हैं, और फिर भी इस तरह की शादियों के अंदर अगर वो फेरे भी ले रहे हैं, अगर वो रात के समय भी कर रहे हैं और उसमें फेरे ले रहे हैं या कुछ ऐसी प्रथा अपना रहे हैं, तो वहां पर ऐसे बहुत से लोगों को भी बिठाया जाता है जो हर तरह से ड्रिंक करते हैं, हर तरह का मद्य सेवन करते हैं। तो वो चीजें भी कहीं ना कहीं नकारात्मक हमारी शादियों पर प्रभाव डालती हैं और इसीलिए शायद हमारे हिंदू धर्म में बहुत से ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से रिश्ते बहुत ज्यादा मात्रा में आजकल टूटने लगे हैं, क्योंकि हम खुद अपने रीति रिवाजों का जो सम्मान है वो नहीं कर रहे। तो मैं बेसिकली यही मानती हूँ कि चाहे ये भागकर बच्चे शादी करते हैं, चाहे कुछ भी करें, ये दिन में कर रहे हैं, आश्रम में कर रहे हैं, संतों के अनुसार कर रहे हैं, सबसे अच्छी चीज तो यही होती है इसके अंदर। बाकी जो भी है इनका जीवन जो भी है जैसा भी रहेगा, ये दोनों उसी चीज के लिए जिम्मेवार होंगे। अच्छा होगा बुरा होगा, ये दोनों उसी चीज की जिम्मेवारी लेते हैं, क्योंकि दोनों बालिग हैं, तो दोनों को पूरा अधिकार भी है कि वो कानून के हिसाब से अपने अधिकार का पालन या अपने अधिकार का यूज कर सके। बाकी आप सबका जो भी कहना हो कृपया करके अपने विचार कमेंट में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।
से ना नीचे से ना ऊपर। और मंगलसूत्र ले जा।